Welcome to all of you. तो यहाँ पर जो है आपके 10th base paramedical course की जो है आपकी काउंसलिंग के लिए जो है काफ़ी सारे बच्चों को जो है इंतज़ार था। तो जो है अब आपकी jkbopee ने 10th base paramedical female multipurpose और मेल मल्टीपर्पज़ की काउंसलिंग के लिए जो है डेट्स आउट कर दी हैं। किन कैंडिडेट्स को कैसे कैसे और कहाँ पर कब कब जाना है काउंसलिंग के लिए और क्या क्या आपको डॉक्यूमेंट्स साथ लेकर जाने हैं और काउंसलिंग किस तरह से होगी, आपको कॉलेजेस कैसे प्रोवाइड होंगे, ये सारी डिटेल्स आपको इस वीडियो में मैं प्रोवाइड करूँगा। देखें, आप वीडियो को आधा अधूरा सुनते हैं, उसके बाद आप फिर करते हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट, जबकि वही सारी इन्फॉर्मेशन मैंने वीडियो में दी रहती है, फिर भी वही आपके कमेंट देखने को मिलते हैं। ठीक है, मैं जितना भी जितना हो सकता है जो जो आपके क्वेश्चंस होते हैं मोस्टली मैं वो सब कुछ कवर करता हूँ अपनी वीडियो में। तो चलिए सबसे पहले ध्यान से सुनिएगा अब आप। तो आपकी जो है 10th base paramedical के फॉर्म लगना शुरू हुए थे, उसके बाद आपका बताया गया था कि आपका मेरिट बेस पे जो है, और सॉरी एंट्रेंस बेस पे जो है आपकी सिलेक्शन होनी है। Then entrance base पर क्यों नहीं हुई, यहाँ पर जो टोटल यहाँ पर जो है jkbopee के ने ऑब्जर्व किया कि आपके जो टोटल एप्लीकेशन फॉर्म जितने भी हैं वो लगे हैं आपके six thousand five hundred sixty thousand five hundred sixty seven जो है आपके फॉर्म लगे हुए हैं और लगभग टोटल नंबर ऑफ़ सीट्स कितनी हैं वो यहाँ पर आपके पास सीट्स हैं eight eight thousand five hundred seventy seats हैं, यानी कि लगभग आपके दो हज़ार टू थाउजेंड कम फॉर्म लगे हैं एज़ कंपेयर टू जितनी आपकी सीट्स अवेलेबल हैं हमारे जम्मू कश्मीर में 10th base paramedical course के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर जो है उसके बाद जो है आपका एंट्रेंस बेस पे आपकी प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट आ चुकी है कब की। जिन बच्चों ने प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट नहीं देखी अभी तक, आपको Telegram channel का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से जाके प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट डाउनलोड कर सकते हैं। और इवन कि हर बच्चे को अभी प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट डाउनलोड करनी होगी, वो क्यों करनी होगी चलिए मैं आपको आगे बताता हूँ थोड़ा सा। देखिए आपकी जो है काउंसलिंग यहाँ पर ये है आपकी Counselling Dates, आप इसका स्क्रीनशॉट लेके सबसे पहले रख लें। Then आपको चाहिए आपकी प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट, जो आपकी प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट की पीडीएफ है जिसमें सबके नाम और रैंक दे रखे हैं, आपको वो वाली पीडीएफ साथ में रखनी है और अपना रैंक वहाँ पर देखना है। ठीक है, दो चीज़ें आपको सबसे पहले अपने साथ रखनी है। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि आपको किस तरह से क्या करना है, डेट्स क्या क्या है, आपको डॉक्यूमेंट्स क्या लेके जाने हैं वो भी आपको आगे बताता हूँ मैं। देखिए आपको क्या करना है, जो आपका रैंक 1 से 500 तक है रैंक ऑल कैटेगरी का, ऑल कैंडिडेट्स, आपकी जनरल कैटेगरी हो, स्लैश करके ओब्लिक करके यहाँ पर कैटेगरी लिखा है, आपकी कोई भी कैटेगरी है, पीएसपी है, एसटी है, एससी है, ठीक है। आप यहाँ पर ना देखें सिर्फ फॉर्म लिखा है, आगे स्लैश करके आपका कैटेगरी भी दिया है, तो आपका इवन हर कैंडिडेट को जो रैंक 1 से 500 के बीच में फॉल करता है वो आपका काउंसलिंग के लिए जाएगा। देखिए काउंसलिंग के लिए कहाँ जाएगा, अगर आपका प्रोविज़न श्रीनगर है तो आपको jkbopee office Srinagar search करना है अपने गूगल मैप पर, वो आपको श्रीनगर में मिल जाएगा। आपको इस डेट को यानी कि 1 से रैंक 500 तक के कैंडिडेट्स को 18/7 यानी कि eighteenth of the July 2022 को काउंसलिंग के लिए उस दिन आपको jkbopee office Srinagar जाना है। और अगर जम्मू प्रोविज़न के कैंडिडेट्स हैं तो आपको 18 अपना 18 ऑफ द जुलाई 2022 को ही jkbopee ऑफिस जम्मू जाना है। आप गूगल मैप पर jkbopee ऑफिस जम्मू सर्च करेंगे, आपको जम्मू की लोकेशन मिलेगी। jkbopee ऑफिस आप करेंगे श्रीनगर तो आपको श्रीनगर की लोकेशन मिलेगी, ठीक है। श्रीनगर प्रोविज़न के कैंडिडेट्स जितने हैं वो वहाँ पर jkbopee ऑफिस श्रीनगर जाएंगे और जम्मू प्रोविज़न वाले जम्मू में जाएंगे, ठीक है। देन इसी तरह से आपका रैंक 501 से 1000 तक 19 को जाएंगे। देन रैंक जिनका 20 है, 101 से 1001 से 1500 तक है, वो कैंडिडेट 20 को जाएंगे। इसी तरह से आप अपना जो है रैंक देख लें, आप कौन से नंबर पे फॉल करते हैं, किस रैंक के बीच आते हैं, ठीक है। उसी दिन आपको अपने काउंसलिंग के लिए jkbopee ऑफिस में जाना है, ठीक है। लगभग 13 दिन ये काउंसलिंग चलेगी, आपको मिस नहीं करना है कोई भी सेशन, ठीक है। आपको डेट्स अपने माइंड में अच्छे से बिठा लेनी है, प्रोविजनल सिलेक्शन लिस्ट को डाउनलोड करना है, अपना रैंक देखना है कौन सा है और आपके कौन सी डेट के लिए काउंसलिंग में जाना है। ऑफिस लोकेशन मैंने आपको बता दी है। अब बात आती है आपकी कि आपको अपने साथ डॉक्यूमेंट कौन कौन से लेकर जाने हैं बोपी ऑफिस में सिलेक्शन के लिए, या फिर आपको अपना कॉलेज कौन सा वहाँ पर चूज़ करना है, ठीक है। अब यहाँ पर हम थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन कर लें, यहाँ पर आपको यहाँ पर देखें, यहाँ पर एक एडवाइस दी रखी है। यहाँ पर all the participant candidate advise to bring following document with original their days date of counselling for verification. अपनी वेरिफिकेशन के लिए आपको जो है काउंसलिंग के टाइम में जिस दिन आपकी काउंसलिंग होगी आपको अपने साथ डॉक्यूमेंट ले जाने हैं, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, ना कि आप फोटो स्टेट ले जाएंगे, बिल्कुल ओरिजिनल डॉक्यूमेंट लेकर जाएंगे अपने। सबसे पहले आप ले जाएंगे एक अपना डोमिसाइल सर्टिफिकेट, देन टेंथ की मार्कशीट ले जाएंगे, ठीक है। देन आप अपनी copy of category certificate where applicable, अगर आपने जिस फॉर्म में पीएसपी भरा है, आपने एससी भरा है, एसटी भरा है, एएलसी भरा है, ओबीसी भरा है, ठीक है, आपने जो भी भरा है आपको वो अपनी कैटेगरी सर्टिफिकेट साथ लेकर जाना है। अगर आप फिजिकली चैलेंज्ड कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको अपना फिजिकली चैलेंज सर्टिफिकेट जो है वो अपने साथ ब्रिंग करना है, ठीक है। ये थी आपकी ओवरऑल पूरी डिटेल्स। अगर इसके अलावा भी होप कि मैंने सारे क्वेश्चंस आपके जो हैं वो कवर कर दिए हैं इस वीडियो में। अगर इसके अलावा कोई आपका क्वेश्चन बचता है पेंडिंग, देन आप कमेंट कीजिए, कमेंट बॉक्स में आपको रिप्लाई ज़रूर मिलेगा, सभी को मिलता है। हमारे साथ Telegram channel पर जुड़ने के लिए Telegram channel पर जुड़ेंगे तो आपको पीडीएफ वगैरह सब कुछ मिल जाएंगी। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram channel का लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ से इजीली ज्वाइन कर लेंगे, ठीक है। पहली बार विजिट कर रहे हैं, सब्सक्राइब कर लें चैनल को, और भी लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे साथ बने रहें। Thank you so much.